लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट के लिएरब्स के लिए ग्यों प्रेस दाइब किनुघका आःण नहीं के लिए खुशत खगती सत्य घुशती से लिएघेग मीन कि अलीक सकैर कि हेए लुख लुख कि लुख हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है फज जय को इस दो, दो लाटना, पाराद जो जिराक आuldगा हमक को प्रजाय पारे ड्राद अजान साथ मधू को अस्पताल ले जाने इतना घवरा क्यों रहे हैं आप अस्पताल लोगों को बचाने के लिए होते हैं इलाज करने के लिए मरीज को अस्पताल नहीं तो कहां बेजा जाए राजसाब मैं आपका दोस्त भी हूँ और आपका रिष्टेदार भी मधू आपकी पत्नी जरूर है लेकिन मेरे भी एकलौती बहन है वो आज तीन महीने हो गए उसे बिस्तर परपड़े हुए वो बहुत कमजोर हो गई है डिलिवरी के लिए उसे अस्पताल ले जाना बहुत ज़रूरी है राजसाब तेकि ये हमारे फैमिली डॉक्टर हैं ये आपको गलत सरा नहीं देंगे इनका कहना भी यही है देखिये राजसाब मैंने आपके बीवी को अच्छी तरह से चीक अप किया है और मेरे ओपिनिन में इस बार ऑप्रेशन करके उनको बच्चे को जनम देना होगा देखिये अस्पटाल ना जाने की जिद छोड़ दीजे राजसाब तेर करने से बच्ची और मा दोनों की जन खत्रे में पर सकती है दोनों मर सकते हैं नहीं विरू चाहे कुछ भी हो जाए अब कि बार मधू इसी गर में रहेगी बच्चा ही पैदा होगा जब डॉक्कराा खुट कह रहे हैं उसे अस्पटाल ले जाना जरूरी है क्या किया है हॉस्पिटल नै चार बार हॉस्पिटल ले जा चुका हूं मैं और चारूं बार मरे बच्चे पैदा हुए मेरे पता ने कौशा गुना किया मैंने जिसकी सजा मेरी बीवी और मेरे बच्चे काट रहे और आपके स्पेशलिस्स न भी क्या किया? तस्टस से स्पेशलिस्chuss को दिखाया मैंने कोई नहीं बच्चा पाई न उनको कोई भरोसा नहीं मुझा आपके शंको के वाप से यहीं रहीगी वो इसी घर में बच्चा पायदा करेगी क्या मेरा बच्चा मेरा कुछ नहीं लगता गया वो मेरी बहंन का भी बच्चा है और मैं उसे यह ए स्पताल ले जाकी नहीं जाने दूंगा हॉस्पिटल मुझे हॉस्पिटल पर विश्थ नहीं है अगर तुम लोग इसी तरह जिद करते रहोगे तो तबाह करलूगा मैं आपते आपको माँ डालूगा मैं आपते आपको अज़र साहब, ये सिर्फ तुम्हारी जिद है ये मेरी जिद नहीं है मेरा विश्वास है मुझे यकीन है अब कि बार मेरा बच्चा जिन्दा रहेगा हाँ जीदी, जीजा जी की बात मान लिया हमने तुम्हें अस्पतार नहीं जाना होगा बढ़ा आप प्यार करते हैं तुमसे अभी अभी थोड़ी देर पहले कह रहे थे मैं गोली बार दूना आपको आप दोनों का प्यार देखकर तो मेरा दिल खुश हो गया अब वेरु तुम भी शादी कर लो फिर देखना जिन्दगी का मजा हाँ भाईया, इनकी बात मान लो मेरे लिए एक भावी ले आऊँगा हाँ जीज़ा जी एसे अधर ओदर चलते चलते चार-फास किलो मेटर तो पूरे कर लियोंगे आपने जब तुम्हारी बीबी को ये तकलीफ होगी न तब पूछूँगा तुमसे, जान निकल जाती है मैं ये नौबत ही नहीं आने दूँगा जीजाजी शादी से पहले आप कावी समझदार आदमी हुआ करते थे लेकिन अब आपकी ये हलत देखकर मेरा तु दिल भर गया शादी सी तुने कुछ सुना क्या या मेरे कान बज़े है अरे आपके कान कोई रेडियो नहीं है जो बजने लगे ये मेरे भंजे की आवाज है अरे तो फिर गले मिलने मेरे यार राजा साहब लो डॉक्र साहब भी आगए बहुत बहुत मुबार्यक और राजी साहब आपके बेटा पर देखकर मधू कैसी है शीज आल राइट अच्छी है अहाँ पहाँ अपिलो आपियो चीर्स परसाब तब तो जशन होना चाहिए चमक चलो आए है चमक चलो है तू नाच चम चमा चम चमक चम चम चमच संदो ए रजा मोहिचाल की दैदि पायां सोने के देई दे कंगना मोही चांदे के देई दे पाय जोडे कंगना ना चुंगी सारी रज़िया राजा जी दोर यंगना नाचूंगी सारी रधिया राजा आजी दोरे अंग ना चमक छलो आय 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 तू नाच चम चमा चम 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 नाच चम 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 च जोली मेरे के भट लगवई दे, नदली तो है मोजी, छुमके मंगवई दे जोली मेरे के भट लगवई दे, कमर बुद दिन नदल चकेगी मोरी कहर ना, ना चुंगी सारी रतिया राजा जी तो दे अंग ना आय है, छमक चलो, तू नाच छम छमा चम चम-चम, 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 चम-चम चननन चननन चुम, जनक जनक जुम, तिर्गडदा, तिर्गडदा करने के तिल करो के तक кра में थे होते हैं करदा हम सब्सक्राश्य करूआ है कर ठाम δ Upper Upper Oh का जार घुन Сейчас ऐर allergic दोन ना इसना जام पाल कि अ, झार कर दौन Mandalal गोरी गोरी है छमिया तोरी है गोरी गोरी छमिया तोरी नंगी है गले खन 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 केंगी पहना तुटो है चूडिया नोजो देर हे खाली कोई थी मोरा अंद ना चूणी सारी रथिया राजा जी तोरी अंद ना नाचूंगी सारी रतिया राजा जे तोड़ी अंदनाज चमक चल नुप है तू नाच चम चमा चम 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 लागे छोटी राजा को हमरी उमरी या लागे छोटी राजा को हमरी उमरी या अड़ा वो किलाएगा ये चन्दा सी तू हनिया लागे छोटी राजा को हमरी उमरी या बड़ा हुख किलाएगा ये चन्दा सी तू हनिया तब मुन में राजा जे दूगी हीरे के बढगना नाच चूंगी सारी बैठिया राजा जे तोड़े अंदनाज ना चूंगे सारी रतिया राजाजी तोरे अंगना मोही चांदे के रैदे पाया सोने के रैदे कंगना मोही चांदे के रैदे पाया सोने के रैदे कंगना ना चूंगे सारी रतिया राजाजी तोरे अंगना ना चूंगे सारी रतिया राजाजी तोरे अंगना कि छलो मैरी जान आओ जिनाओ ज लूभ मैली जान विर फिर न बन出 नाओ खोफ जलो मैरी के छलो गुद मॉनिंग बेटा, जाग गए? चलो, उठो, उठो, धूप चड़ गई है, अभी उठो, हाँ, शुबाज, सुबाज जल्दी-जल्दी उठना चीए, बेटे, हाँ, हाँ, माँ को परणाम करो बेटे, शाबाज, माधू, तुम तो हमें छोड़कर चली गई, मगर तुमारे आखिरे निशानी को मैंने सीने से लगा कर रखा है, हर पल इससे मैं अपने पास रखता हूँ, अपने खरीब रखता हूँ, अब मेरी जिन्दर की का मकसद यही है, सिर्फ मेरा बेटा विजय, वाँ, इधर देखो, वाँ, वाँ, शाबाज, यह बहुत अच्छा लग रहा है, अब हमारा भादूर बेटा बड़ा हो गया है, अब हम आपके लिए एक ठीचर लाएंगे, जो आपको इसी घर में पढ़ाय करेंगी, A, B, C, D, A, A, E, O, O, B पढ़ेगा हमारा बेटा, स्कूल जाके पढ़ेगा, अरे भाई स्कूल, पागल हो गए क्या, अरे पागल होने की क्या बात है, तुम इसकी उमर में स्कूल नहीं जाते थे, क्या, हाँ जाते थे, मगर हम साथ भाई थे, हम इकलोते नहीं थे, अरे त कभी कोई अच्छी बात मी सोचा कर, इसके बारे में, है विजे, बेटा, हमारा बेटा स्कूल जाएगा ना, जाएगा, नहीं, नहीं, बेटे, स्कूल बिल्कुल नहीं जाना, इसकूल में टीचर आपके कांद पकड़ेंगी, आपको ढंडे से मारेंगी, बिल्कुल मत जान मैंने कख दिया विजय स्कूल जाएगा तो जाएगा बस पात ख़ुत expired मेरा बेटा घर घर पे पढ़ेगा भर जाओ तो भी ठीक है इसको छोड़ने भी मैं ही जाओंगा लेने भी मैं ही जाओंगा और सारा दिन मैं इसके साथ नरसरी में है विजय तुम और तुम्हारी पापा एक ही चाथ पढ़ेंगे एक ही क्लास में विजय बेटे पिल्कुल नहीं डरना हम रोज आपको अपने साथ लाएंगे इसी तरह यहां क्लास में बैठेंगे और फिर घर भी वापस ले जाएंगे हां ठीक है कौन है आप जी मैं विजय का बाप हूं यह मेरा बेटा है यहां तो किसने किसी का बेटा पढ़ता है अगर ह हम है ना इधर लाइए मगर टीचर जाएए प्लीज आप बाहर जाएए प्लीज जाएए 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 आप क्या हुआ आप बच्चे को मारेंगी तो नहीं हम क्यों मारेंगे अक्सर स्कूल में टीचर लोग बच्चों के कान खिंचती है और उनके सर पर टपू मारते हैं जब आप स्कूल में पढ़ते थे ना, तब मारते होंगे, आज कल कोई नहीं मारता है, हम तो बच्चों से प्यार करते हैं, आप आप जाईए और हमें क्लास लेने दीजिए, अच्छा, बेटा, बिल्कुल नहीं घबरा ना, मैं स्कूल के बाहर तुमारा इंतिसार करूँगा हाँ, अच्छा, देखो बच्चों, तुम्हारा ये नया दोस्त आया है विजे, आज से ये तुम लोगों के साथ पढ़ेगा, यहां बैठो, मतर मेरी, मेरे बच्चे का खैल रखना, टीचर बहुत सक्त लगती है, हज़ूर, बहुत गर्मी है ब्रेक लगा के, जरा छत्री की नीटी आ जाएगा, देखा सुलेमान, मैं अपने बेटे को घर पे ही पढ़ाना चाहता था, मगर विरू ने जित करके उसे स्कूल में इसलिए तो हुजूर मापका ड्राइवर मुझा, तो क्या पढ़ लेते हैं, तो मेरे पार्टनर बन जाते हैं, गुस्ताखी माप, फिर गलती हो गई, छत्रे सीधी तर पकड़, C-A-T, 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 C-A- अच्छी हो गई, छुटी, चलो, एई, बिराजा बेटा, आशाबाश, तुम्हें टीचर ने मारा तो नहीं? नहीं, टीचर बहुत अच्छी है, लेकिन तुम्हें पसीना क्यों आरा बेटे? गर्मी लगती है, अले बाबबा, मेरे बेटे को गर्मी लग रही है, अले बाबबा, मेरे बेटे को गर्मी लगती है, मैंने सोचा कि उसके क्लास में एक A-C लगवा दूँ, I'm sorry, राजा साह शायद A-C की हवा बरदाश ना कर सके, और फिर हमारे स्कूल में पटास कम रहे हैं, हम सिर्फ एक रूम में A-C कैसे लगवा सकते हैं, आप कहें तो पूरे स्कूल में A-C लगा दूँ, जी नहीं, शुक्रिया, स्कूल पढ़ाई के लिए होता है, आराम के लिए नहीं, दे चीज की आदट डालिए, हर हालात में जीना सिखाईए, वरना बड़ा होकर वो बहुत पच्टाएगा, और आप उससे भी ज़्यादा पच्टाएंगे, राजा साहब, मगर मैं समझता था कि, I'm sorry, राजा साहब, इस मामले में मैं आपके कोई मदद नहीं कर सकता, चुले, बहर ले चलो, ओके रजाब, आच्छा, वाबाई, इनको ऐसास नहीं कि जरूरत से ज़्यादा प्यार औलाद के लिए कितना बुरा हो सकता है, गाड़ प्लेसिंग, राजा साहब, ये तो बताईए, एक्सिरेंट हुआ कैसे, रे राजा साहब, गाड़ी चलाते वक्त, साक के बजाए, अपने बेटे के शकल की तरफ देख रहे थे, गाड़ी सीधी जाके पीपल के पेड़ में लगी, गाड़ी का तो जो होना था, पीपल का पेड़ भी बिचारा रो रहा है, शुकर है कि विजय को कुछ नहीं हुआ, वही दर असल इसको खांसी बहुत जोरों से गई और मैं घबरा गया हूँ, क्यूंकि इससे पहले आज तक किसी बच्चे को खांसी तो होई नहीं है, अब आप गलत बात कर रहे हैं, हर बात पर टोकते रहते हैं आप मुझे, गलत बात नहीं है जीजा जी, बिलकुल काईदे की बात है, आप इसे गिल-गिला बनाने प क्यों नहीं ख्याल रख सकता, आपका कितना पुराना ड्राइवर है, थोड़ा सा अंधा है बस, है सुलिमार, इदर, आगया हुजूर, विजय को फॉरन स्कूल लेगे जा, सुनो, पहले आपने चेश्मे देखो, चेश्मा, हँजूर इसका आप क्या करेंगे, ये लिटे, कितना गंदा और पुराना हो गया ये चेश्मा, अगर इसके साथ ड्राइव करेगा, तो एक्सिडेंट हो जाएगा, ये ले, मेरे चेश्मा पनकर देख ले, किदर है, बहुत-बहुत शुक्रिया है, बेटे, गाड़ी से उतरके जब तुम रास्ता क्रॉस करोगे, पहले लेफ्ट को देखना, फिर राइट को देखना, अगर वहाँ कोई गाड़ी खड़ी हो ना, जब तक वो गाड़ी पास ना हो जाए, शड़क बिल्कूर पार नहीं करना, समझ गए? चलो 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 बेटा, जल्दी जाओ, श्कूल के लिए देर हो जाएगी, रवाजा, चलिए, छोटे सरकार, चलिए, आएए आज पहली बार मेरा बेटा मेरा बगैर इसको जा रहा है और आज जी जा जी आप पहली बार मुझे बहुत अच्छे लग रहे हो क्यों पहले अच्छा नहीं लगता था आईए चोटे सरकार ब्रेक लगा के आईए अब सडक पार करें पापा ने कहा था पहले राइट देखना फिर लेफ्ट देखना फिर राइट देखना फिर लेफ्ट देखना फिर सडक पार छोटे सरकार मैंने राइट लेफ्ट सब देख लिया है ब्रेक लगा के अब चलो सडक पार करें आउ आओ रुकिए चली मुनना बड़ा प्यारा पापा का दुलारा कोई कहे चांद कोई आंख का तारा कोई छोटे सरकार आप अपनी कलास में जाईए मैं स्कूल खतम होने तक बाहर कार में आपका इंतजार करता हूँ और अच्छी तरह से पढ़ना मेटे जाओ जा ये अरे देख, लेफ राइट हागया लेफ राइट, लेफ राइट हॉल्ड अल्ड का मतलब नही समझता है क्या दिखा आइधर, बैग में कुछ खाने के लिए है क्या अरे बैग वापस देदे नहीं तो इक छोकरी रोऊ पड़ेगी हाहा, देदो, देदो, बना चुप कराने के लिए दूद की बॉटल कहां से लाएंगे? हलो पापा, हलो विरू अंकल, अमें विरू अंकल, नहीं, विरू भोल, विरू, सिर्फ विरू, मेरी तेरी उमर में फरक ही क्या है, ताड़ी रख ली तो इसका मतलब ये थोड़ी के मैं बुज़ूर्ग हो गया हूं, अभी भी जवान हूं तेरी तरह, जवानी नहीं, अखरी पेपर है, इसे कॉलेज जाने दो अभी, जाओ भंजे, जाओ, अच्छा, अरे सुनो विजय, रास्ता पार करते वक्त जरा दाएं बाएं देखकर चलना, जी, ओफ, जीजा जी, अब ये जवान मुष्टंडा हो गया, इतना लंबा चोड़ा, अब इसकी उमर लेफ रास्ते पर ले जा रहे हैं, अजी, मैं इसे किस रास्ते पर ले जा रहा हूं, ये मुझे मालूम है, लेकिन आपने इसे मिस्टर ललूराम बना के रखा हुआ है, सब मजाक उडाते हैं इसका कॉलेज में, मिस्टर लेफ्ट राइट कहते हैं इसे, और ये विचारा किसी को कुछ नहीं बोल पाता चक्रम समझते हैं सब इसको यह कैसे अलफा सिस्तेमा कर रहा है आप क्या चाहते हैं कि वो भी आपकी तरह जुबान खोले और सब के साथ मारधार करता रहे हां बिल्कुल मैं ही चाहता हूं मेरी तरह हो जाए एंट का जवाब पत्थर से दे लेकिन क्या मतलब होता है आप मेंचे साल्ही सालह कहते रहेदेंगे नहीं पेचारा वजय यार अग्साम का टाइम हो गया लफ्राइट अभी ठेक ने आया अगर वह लेफ्राइट नहीं आया तो नहीं जाओंगा हटा उसकी निकल करकर तो मैं पास होता हूं अच्छा यार मैं चलती हूँ नहीं सिमा रुक जाओ मेरी मदेद के लिए तो रुक जाओ मुझे तो कुछ भी नहीं आता अरे लेफ्ट रेट आ गया अब मैं एक्जाम में पास से जाओंगा आईए चोटे सरकार ठैरिये पापा ने कहा था कि पहले लेफ्ट देखना फिर राइट देखना और अगर कोई गाड़ी ना देखे फिर सड़क क्रॉस करना चोटे सरकार मैंने राइट लेट सब देख लिया है अब आप इत्मनान से सड़क पार करिये चलिए आईये आये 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 अर इश्टा रिए वकापथा बच्चिगा बच्चिगा अरे चश्मिश आज तरी मुझको बहुत सभात है एक्जैम में चोटे सरकार, आज मेरी सास ने सुसुराल में बुलवाया है, लगता है आज मेरी फिर पिटाई होगी, आपको लेने, इसलिए मैं नहीं आउँगा, मेरा साल आएगा ठीक है, आप जाएए, अपना ख्याल रखना अच्छा है, जल सुले बार पिटने के लिए आज में तुझे नकल करने नहीं दूँगा, कल तो बाल बाल बचके, अगर पकड़े जाते तो तू नहीं करने देगा? नहीं तो तू नकल नहीं करने देगा? नहीं देगा फेट, तू नकल करने देगा की नहीं? कभी नहीं नकल करने देगा की नहीं? नहीं तू नकल करने नहीं जाए तुरे चश्मा है ना ये फोद आनूमा ने चश्मा मत तोड़ आ तुझे नकल करने दूमा नकल करने देगा हाँ ये लिए चल चल नकल करने दे चल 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 तुम्हारा है ये पिपर में रहे तुम्हारा है ये पिपर मेर है और ये गडप ये किसकाई ये विजय का पिपर है विजय ने मुझे चुकา करने लिए इसले मने दाउ अब उनका भाईबह बढ़ा धादा है क्या तुम्हारा भाई दादा हो या पर दादा आए इससे तुझे मेरा भाई देख लेगा आई से गड़ाउट ये तुझे मैठ देख लूँगा ये लोबीजे दोबारा किशी को कापी करने को मत देना कैसा काफी दिन हो गए यार कोई लड़की नजनी देखेगी अरे काप अब चुप है अरे चोटे आ गया अरे चोटे क्ले से अट जल्दी आ गया क्या पेफर जल्दी खतक्र दिया नीहिक है टेपर नहीं खतम तोILY हो Chat उस प्रोफेसर का बच्चय को प्रोफेसर को तो मैं देख लूँगा ठीक अब बुरू गाड़ी आगी आइडिया ओड़ रेवर भाई रुक रुक विजय तो अपने मामा के साथ में जा चुका है और अपने को बोला है कि तेरे को बोलने के लिए कि गड़ी ले जाए अच्छा साथ राज अब मज़ा आएगा आयसाला पकड़ अरे यार आम वेरी सॉरी यार मेरी भाई की बज़े से बहुत डांट सुननी पड़ी तुझको यार मेरी वज़े से एक जैवनर ने तेरे भाई को क्लास के भारी निकाल दिया कोई बात नहीं यार उसे भी माफी मांग लेंगे यार अरे हाँ यादा है तेरा ड्रेवर आया था उसने कहा कि गाड़ी खराब है गारज ले जाना पड़ेगा और तू घर खुद चल जा अरे मैं अकेले घर कैसे चला जाओंगा अरे घबराता क्या है यार हम छोड़ देंगे यार चल मैं छोड़ देता हूं चल अरे विजे सुनना थोड़ा सा भीयर तो मार ले यार नहीं यार मैं शराब नहीं पीता अरे भीयर तो सब लोग पीते हैं यार नहीं मेरे पापा ने कहा है कि शराब लिवर के लिए खराब होती है वो पापा के पप्पू हमेशा बापा की बात मानता रहेगा चल कोई बात नहीं यार चल चला चलो चलो अब थोड़ा सा हलका हो जाते है जल नहीं मैं ऐसा नहीं करूंगा चलो पर तो जंबर करते है मेरे पापा ने तो यह का है अरे पापा के पपू जैसा मैं कहता हूं वैसा गय नहीं अरे चल चलो यारे चलो कलो मार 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 हुआ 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 चल भांजे अकेले आदमी को चार चार मारते उस सालों बहुत बुरी बात है ताहालत देख अपनी सब जीजे का खुशूर है अपना बचाव भी नहीं कर सकता तो मामा अच्छा भांजे अपसरा ध्यान से देखना इसे कहते हैं अदन पकर अच्छा मामा इसे कहते हैं भाह पकर हां मामा और इसे कहते हैं मुक्का हां मामा और इसे कहते हैं दाच अर इसे क्या गाते हैं? ठेर भी बता दूँ ममा इसे क्या बोलते हैं? बोलते हैं बाक हैं आओ, आओ, तुम्ही आओ पाइब कोष्चण पाइब कुष्चण कर बोलते हैं कर दुम्ही ओूफ अवाइब कर दो पहाइब कर दो कि आवाइब अवाइब कर दो हुआ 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 ही के ठाओ जो करें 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 झाल भूए झाल वेरी गुड मामा इसे कहते हैं नॉक आउट हाँ बेटे, चल भन्जे हजा आईए साथ और इसे कहते हैं चमपा चमपी क्या कहते हैं? चमपा चमपी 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 चमपा कही का नहीं चोड़ू कैसे हो बेटे ये सब? कैसे लगी ये चोट? तुम ठीक तो हो ना? बैठो बैठो वो ऐसे हुआ जीजा जी के लेफ्ट राइट देखकर सड़क तो पार कर ली थी इसने लेकिन फिर भांजे का पाउं केले के छिलके पर पढ़ गया और फिर वहां बहुत सारे गुलाब के फूल पढ़े थे उसके उपर गिरकर इसको चोट लग गई बैठे रास्ता चलते वक्त तुम्हें नीचे देखकर चलना चाहिए लोग बहुत बेवकूफ हैं कुछ भी फैंक सकते हैं औरे जीजे हद्द हो गई यार गुलाब के फूल पर गिरकर चोट नहीं लगी है इसे इसकी गुंडों ने पिटाई किया है गुंडों ने मैं वहां वक्त पर नहीं पहुंचता तो अस्पताल ले जाना पड़ता है इसको उन लोगों से तुम्हारी क्या दूश्म नहीं थी बैटे पापा इम्तेहन देते वक्त एक लड़के ने कॉपी करने के लिए मेरा पेपर चीन लिया प्रोफेसर ने देख लिया और मैंने सच बोद लिया बस उस लड़के ने और कुछ गुंडों ने मुझे कॉलेज के बाहर किसी बहाने बुलाया और मेरी बहुत पिटाई की उन सारे गुंडों को मैं जेल भिशवा दूँगा फिर दूसरे गुंडे इसकी पिटाई करेंगे उन्हें भी जेल भिशवा देना यह सब आपकी वज़े से हुआ है साले साप मैं तो इसे घर में रखना चाहता था मगर आपकी वज़े से इसे कॉलेज और स्कूल में दाखिल करना पड़ा आज की बात मेरा बेटा घर में रहेगा कहीं नहीं जाएगा ठीक है पापा मैं घर पर रहाँगा ठीक है पापा मैं घर पर रहाँगा कब तक इसे लल्लू बना के रखोगे तुम कब तक इसे पिज़े में बंद करके रखोगे ठीक है पापा मैं फिर्पीर हूंगा अब मेरा बेटा अक्यला नहीं अपने दुल्हन के साथ यहां रहेगा अर दुल्हन कहां से लाहोगे इस लल्लू के लिए मेरे दोस्त में इस तुमहरा चाहते है कि विजे की शादी उनकी बेटी किरन के साथ हो जाए और मुझे भी यह रिष्ठा मनजूर है लेकिन मुझे यह रिष्ठा मनजूर नहीं है अगर मुझे पता होता कि आपि विजे से मेरी शादी कराने के लिए मूझे यहां पढ़ लेकर आएंगे तो मैं हर्गिस न आहीं आती है अंकल की घर किरन तुम हद से बढ़ रही हो अगर मैं हद से ना बढ़ू तो आप विजे से मेरी शादी कराकर मेरी जिन्दगी बरबाद कर देंगे ये कैसी बाते कर रही है आप ये ने तो कहा था कि किरन को मेरा बेटा पसंद है और वो उसे शादी करना चाहती है अंकल, हमारे कॉलिज की और विजे की कॉलिज की सारी लड़कियास का मजाक उडाती है अरे पर क्यों लड़कियां पसंद नहीं करती हैं विजे को अंकल, हर एक लड़की का सपना होता है कि उसका शोहर एक मर्द हो विजे के तरह ललू राम नहीं अरे, इसके तो लड़कियों को देख के पसीने छूट जाते हैं, देखिये, देखिये, अभी में इसके पसीने छूट रहे हैं बेटी, तुम ऐसे क्यों सूचते हो कि मेरे बेटे से शादी करके तुम्हारी जिंदगी बरबात हो जाएगी इसमें कमीक है, खुबसूरत है, नौजवान है, दौलत मंद है पैसे ही सब कुछ नहीं अंकल, मुझे तो शक है कि आपका बेटा मर्द है भी अन मत तमीज, जबान समालो राजय साहब, राजय साहब तेकि बेटर होगा आप दोनों यहां से चले जाएगे किरन, चला यहां से अंकल, आप अपने बेटी की जाज किसी डॉक्टर से करवा लीजे ताकि शादे के बाद किसी लर्की की जिंदेगी बरबाद ना होने पाए इस इस टू मच, किरन, चला यहां से मेरे दोस्त की बेटी ने मेरे बेटे पर तोहमत लगाई है कि वो नामर्द है और साथ में यह भी कहा है कि जिसकी भी शादी मेरे बेटे से होगी, उसकी जिंदगी तबाह हो जाएगी डॉक्टर, तुम चार्च करो उसकी और मुझे बताओ कि उसमें खामी क्या है राजा साहब मेडिकल टेस्ट लेके मैं उसे और कमज़र नहीं बनाना चाहता तुम कहना क्या चाहते हो देखो, तुमारा बेटा हंड्रेट परसेंट मर्द है उसे नहीं किसी मेडिकल टेस्ट की या किसी इन्वेस्टिकेशन की ज़रुवत है राजा साहब मैं तुम्हारे दोस्त हूँ और फैमिली डॉक्टर भी मुझे पर वरुसा करो अगर किसी टीटमेंट की ज़रुवत है तो तुम्हारे दिमाग को और वहम को जिस लाड प्यार से तुम्हें अपने बच्चे की परवरिश किये उस परवरिश ने उस लाड ने उस प्यार ने तुम्हारे बेटे को जिसमानी तोर पर बड़ा तो कर दिया लेकिन दिमागी तोर पर उसे बच्चा बनाकर रखा है और राजा साब ये सब सिर्फ तुम्हारा कुसूर है अंड्रेड परसेंट करेक्ट बात बिलकुल सही कह रहा हो डॉक्र साब बिलकुल सही कह रहा हो हरे जीजा जी ने तो उस बिचारे को लड़की लड़कियों के साथ घूमने नहीं दिया कभी काश मधू जिन्दा होती वो इसकी परवरिश सही तरह से करती हरे जीजा जी तुमने तो उस बिचारे को बैटरी से चलने वाला खिलोना बनाके रख दिया है लेफ्ट को देगो फिर राइट को देगो फिर राइट को देगो तब सुड़क क्रोस करना विच पर जाओ तो किनारे पर रहना पानी के अंदर मत जाना डूब जाओगे खुद तो मिनार के ऊपर मत चड़ना गिर जाओगे आप कुछ ज्यादा ही बोल रहे हैं तो ठीक है हम अपनी बोलती बंद कर देते हैं याने कि खुला छोड़ दो विचय को, कोई पाबंदी ना लगाई जाए लेफ्ट को देखे, राइट को देखे, सीधा देखे, उल्टा देखे उसकी मरजी बाकी लड़की पठाना उसे मैंसे कहा दूँगा ठीक कहे रहा हो ने डॉक्टर, तुम हंडेट परसें ठीक कहे रहे हो विरो तो जीजा जी आप ऐसा कीजिए, कि बिजनेस टूर पर कुछ धफतों के लिए आप चले जाए बाहर और विजय को छोड़ दीजिए अखेला मेरे पास इस शहर में बहुत सारी लड़कियां हैं, एक ना एक तो पठाई लेगी उसे हाराजा सब, यह बिल्कुल ठीक है रहे है चलो आप लोग कहते हैं तो मैं मान ही लेता हूँ यह हुई ना बात लेकिन पापा, आप मुझे अपने साथ क्यों नहीं लेकर जा रहा हैं आप हमेशे तो मुझे अपने साथ लेकर जाते हैं बेटे, अब तुम बड़े हो गए हूँ तुम्हें अपने पैरों पर खड़े होना चाहिए अपने पैरों पर? लेकिन पापा, मैं तो अपने पैरों पर कब से खड़ा हो ना सिख गया हूँ नई बेटे, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ अब तुम्हे मेरे बगए रहना सिखना चाहिए दुनियादारी क्या है ये भी समझना चाहिए और फिर मैं हमेशे के लिए थोड़ी जा रहा हूँ दो चाह दिन मैं वापस आ जाओगा और तुम्हें रोज टेलोफ़न करूँगा प्रमस पापा, आप रोज फोन करेंगे ना मेरे अच्छे है पापा पापा, मुझे अकेले बहुत डर लगता है डरने की कोई बात नहीं बेटे, तुव अक्यला नहीं है तेरे साथ मामा भी तो और हम रास्ता पार करते वक्त पहले दाएं देखना फिर बाएं देखना और याद रखना पापा तुम्हें बहुत प्यार करता है अच्छा पापा अच्छा पापा उखका ग रच्छा अच्छा बच्छा झाल झाल नीचे, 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 हाँ ऐसे रहे, रुको, नीचे लो, ऊपर लाओ, उसको ऐसा, ऐसा प्रेस करो विरू अंकल? ए, क्या अंकल अंकल लगाया है, अंकल नहीं, सिर्फ विरू आज से मैं तेरा अंकल नहीं तेरा दोस्त हूँ, तू मुझे सिर्फ विरू कहके बुलाएगा, समझ गया? ओ, सॉरे, विरू अंकल, ओ, विरू आजा, आजा डैडी, जहां भी जाते थे, मुझे साथ लेकर जाते थे, लेकिन इस बार मुझे अकेले छोड़कर वो बिजनस टूर पर चले गए, और मुझे अकेले बहुँ डर लगता है जी जा, जी जाती जाते, क्या गएगा तुझे? जी जा, जी, डैडी, डैडी जाते वक्त यह बोल गए थे, कि जब भी सड़क पार करोगे, तो लेफ्ट, राइट, फिर लेफ्ट, राइट देके साथ पार, अरे लेफ्ट, राइट की माक्याक, डैडी कहा है बाहर, आज से तू वही करेगा जो मैं बोलूँगा, मन्सूर मन्सूर, चल आजा पिर, सबसे पहले सीखनी पड़ेगी तुम्हें बॉक्सिंग, इसको कहते हैं पंचिंग बैग, इस पर अपने मुक्खों का कैसे इस्तेमाल करेगे, मुक्का, मुक्का जानते हो, उंग्यां बंस करो, हाई, इसको कहते हैं मुक्का, चोट तो नहीं ऐसे नहीं यार, मुक्का मारते वक्त, नजर बैग पर ही रखो, जैसे दुश्मन से लड़ते वक्त, नजर दुश्मन पर नहीं रखोगे, तो वो तुम्हारा पंचिंग बैग बना देगा, समझे, नजर बैग की तरफ और तब मुक्का मारो, कम आर, वेरू, आहा, आहा, आहा, तो से अलए, आई आहा, खुश्मन से नहीं लुश्मन पर कासा वाज से नजर बैग तेगए, पर यह से वच्श्मन पर न।, आएंप टोश्मन पर हैसी के बना है, लुश्मन नचिंटिड इख व eerावां, थेलख सब्चूए बोड़ते पर यह पर है, बहुस्से, द ऐसे ऐसे पकड़ कर बैठ जाओ और फिर खीचो बिल्कुल यहां तक आना चाहिए समझ गए चलो वाजो पकड़ो इसे अब बैठ जाओ और खीज़ ज़र से शाबाज तर आगे रखोने तो फूट जाएगा अभी देखते जाओ चन्द दिनों में तुम्हारी बोड़ी ऐसी सॉलिड हो जाएगी के सारी लड़तियां तुम्हें भूकी नजरों से देखने लगेंगी और तब मैं तुम्हें सिखा जाओंगा लड़की पटाना अरे रहने देर रहने देर ओ राने अधिक बीरू तु तो खुद महबत करना नहीं जानता और अपने भांजे को सिखाएगा अरे इसे महबत करना तो मैं सिखाऊंगी मैं तु इसे सिर्फ पहलवानी सिखा हां ओके देख भांजे आज के बाद लेफ को देख और राइट को देख का इस्तमाल सड़क पार करने के लिए नहीं करना सिर्फ लड़कियों को देखने के लिए इस्तमाल करना मेरी राणी मैं बिलकुल यही सिखाने वाला था इसको चोड़े तूने आज तक किसी लड़की को प्टाया है तेरे को प्टाया है न overlapping तूने मुझे नहीं प्टाया मैंने तेरे को प्टाया बाप तो एक ही है न Ayak नहीं है पटने और पटाने में जमीन अस्मान का फर्क है हाँ ओ रानी यहां कैसी बाते मत किया कर देख यह exercise की जगा है यहां पर हनुमान जी की पूजा होती है सब ब्रमचारी लोग आते हैं यहां पर हाई इसी बात का तो दुख है कि तु आज तक ब्रमचारी है अच्छा अब तु जा यहां से तेरे लिए देशीगी में खाना बना कर लाईगी टिफिन आफिस में रखा है अच्छा ठीक है मैं खालूंगा लेकिन अब तु जाती है कि नहीं लेकिन वीरू अपने भांजे को गाड़ी चलना जरूर सिखाना गाड़ी वहां ना लड़कियों को ल जानी तुमसे बहुत प्यार करती है यही तो मुसीबत है देख बाएं हाथ को गियर स्टिक होती है ऐसे पकड़ना उसको ऐसे नहीं समझ गया क्या हाल है कल्लूमिया कि चलो जाओ यहां से मैं भांजे को गाड़ी चलाना सिकाता हूं अरे इधर से नहीं तू इधर से बैट मैं यहां बैटू माँ चलो आजाओ बैटो स्टार्ट करो स्टार्ट करो हा मामा अरे यार रेडियो नहीं एंजिन स्टार्ट करो वो जो चावी लटक रहें उधर चावी चावी को पकड़ो ऐसे ऐसे और ऐसे गुमाओ ऐसे गुमाओ ऐसे गुमाओ एसे गुमाओ आट्स जब दवाओ, गेर में डालो, शाबाश और खलाच छोड़। मामा मैं कितने सालों में गाड़ी चलाना सेख जाओ nhया यहीं सालों में मिन्ट उमें में जखा दूगा मैं फिर लड़क्यों को लिफ्ट देते ते धशक है मेरा नुर्ष डेका भी अरे क्या हो गया में बड़ो गया अंड़ा जया मैं भी खेलो गई तुम भी फेल हो गई, हम दोनों चलो खुदकुशी कर लेते हैं ना बाबा नहीं, तो चलो कांधी विली में डिस्को करते हैं ओए, ओए, जले तो उनको तुम पास हो गए तुम भी पास हो गए तुम भी पास हो गए मेरा नमबर देखे न, प्लीज मेरा नमबर देखे न आप पास हो गए हाँ, थैंक यू जी आप अपना नमबर भी तो देखे मेरा नमबर देखे मैं पास हो गया मैं पास हो गया अरे, कहाँ चले गयी साइकल को भी यही पंचर होना था कोई दुकान नहीं नजर नहीं आ रही अरे स्टॉप, लिफ प्लीज अब क्या करूँ, मस्टिल के लिए तो लेट हो जाओंगी अरे, आई ये कड़ी लेट प्लीज, स्टाप ने, स्टूपड अरे, आप पैदल क्यों जा रहे है मेरी साइकल का टायर पंचर हो गया था इसलिए पैदल जा रही हूँ, आप मुझे होस्टिल तक छोड़ दीजे न, प्लीज आईये, आईये, बैट लेकिन मेरी साइकल ओ, ये तो मैं भूली गया था, एक मिनट मुबारक हो, आप पास हो गई मुझे तो आप मुबारक पाद दे चुके हैं, आपके रिजल्ट का क्या हुआ? जी हाँ, मैं भी पास हो गए मुबारक हो, विजय तैंक्यू, आप मेरा नाम जानती हैं? मैं आपका दूसरा नाम भी जानती हूँ, Mr. Left Right मेरा नाम जानम है जानम, अच्छा नाम है तैंक्यू, यहां से राइट लेलीचे मेरा होस्ट्या लागया अच्छा थांक्यू हाई जानम, कैसी हूँ? बस ठीकूँ, तो सुना बाए यह लीचे आपका बहुत बहुत शुक्रिया अच्छा, चलता हूँ बाए विजय जी डिकी ओ अच्छा, ठीक है बुद्धु कहेंगा यह ले और एक अले बसकर बसकर रानी भौत हो गया ए माटी मेले, खाना तेरे वासे मुर्गी बनाई हूँ मसके में डालके, देसी मुर्गा है जी, देसी मुर्गा रात दिन तू कसरत करता रहता है अगर खाना नहीं खाएगा तो बॉड़ी कैसे बनाएगा तो थोड़ा से तू भी खाले अगर मैं मोटी हो गई तो तू मुझे देखेगा भी नहीं अच्छा तू ऐसे बात कर रहे है जिसे तू मेरी जोरू है क्या बात कर रहे हो जी आज नहीं तो कल एक में एक दिन मैं तेरी जोरू जरूर बनूँगी रेंदे रेंदे अप उन शादी की लफड़े में पढ़ने वाला नहीं है आरे शादी नहीं करेगा तो तेरे खांदान का नाम आगे कौन चलाएगा शादी करके देख हमने सुना है सर्दी में लिपट कर सोने में बड़ा मजा आता है और गर्मी में पलट कर सोने में बड़ा मजा आता है अरे चुप मैं तेरे को आदा दर्जन बच्चे दूँगी मेरे को बच्चे बहुत अच्छे लगता है अला अपना बच्चा आ गया आजा पुतर आजा आजा इधर आ विरू अंकल फिर विरू अंकल ओ सारी विरू मैं पास हो गया मुबारक हो तेरे को माठी मेलो इधर आओ इसे आपस में बांट लो ए राणी विजय पुतर के पास होने की खुशी में एक जशन हो जाए जश लिए ही होगा अपने धाबे पर विरू गाएगा और रानी नाचेगी मैंनी मैंनी नाचूंगी तरे साथ का एको अभी तो बड़े इश्क की बात ने कर रहे थी मेरे को सब मालूम पहले तू दबा के दारू पिएगा उसके बाद तू मेरे मेरे में मादूर दिक्षि मादी मिले तू मा भी नाचूंगा और अपना पुतर भी नाचेगा दिल में दर्द हुआ दिल में दर्द हुआ दे दे कोई दवा सोणिये दर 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 मुझरिम हुँ मैं तेरा मुझरिम हुँ मैं तेरा महावत के दे सजा सोणिये Zerra zerra, zerra zerra, zerra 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 Pazit ne Rekke bhi duri hai kis liye Hai donok ke dil radhi hai mjuburi hai kis liye Pazit ne Rekke bhi duri hai kis liye Hai donok ke dil radhi hai mjuburi hai kis liye किस लिए सिलके करीब आंग, सिलके करीब आंग, आंचल किते हवाँ सोणिये iten, सिलके करेयES करे आईуш map करेप известर आंग, एसम आंप, एस्जिये एक अट्रिय में तुझ को भी ये खबर नहीं कितनी जवाँ तू कितनी हसी है नशा जो तेरे शवाब में शराब में वो बात नहीं तुझ को भी ये खबर नहीं कितनी जवाँ तू कितनी हसी नशा जो तेरे शवाब में शराब में वो बात नहीं मेरी जास बुझाँ मेरी जास बुझाँ होटों से कुछ पिला सोड़िये कजरारी आँखों से इतना तो न काम लो मस्तिय चश्मे घजाला है तेरी आँखों में एक दुनिया ये पहारा है तेरी आँखों में ये पियाहे ये सुपैरे ये गुलापी दोरे दोरे ये गुलापी दोरे इस गदर मौत का तामा आए तेरी आँखों में कजरारी आँखों से इतना तो न काम लो अपने बंद होटों से मेरा तरा नाम लो आँखे न यू दिखा आँखे न यू दिखा होने लगा नशाओ जानवन है जरा जरा उई जरा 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 दिल में दर्द हुआ जरा दिल में दर्द हुआ दिल में दर्द हुआ दिल में दर्द हुआ दिल में दर्द हुआ देखे कोई तो सोणिये जरा जरा थोड़ा थोड़ा जरा जरा लिटिल लिटि जरा जरा थोरो थोरो जरा जरा एक्ट्यू एक्ट्यू जरा जरा पूरा जिन्ना Zara zara, surpa surpa Zara zara, kuncam kuncam Zara zara, tanik tanik Hello Hello Yes, what happened? Try again Will you repeat the number, please? Yes, 620-2059 Yes, try again I want to talk to my son Thank you Brother sir, you have such a big construction company in Bombay Do you want to make a place in small towns? Why do you want to make a place in small towns? I want to say that my son is a construction company Vijay construction company How are you doing here? First class Hello Yeah, please connect Vijay, Vijay Hi, dad When you see the car, you see the car Yes, daddy I see the car on the left and right I see the car on the left and right I'm going to call the car on the left and right He knew the car on the left and right I know He knew the car on the left and right I have to ask you Please ask me to ask you Hey, Vijay What happened? Daddy, I got passed First class First class? Thank you, daddy Thank you And you also got to come First class I got to come वो सोने से पहले दूद पीता है कि नहीं तू आप फिक्र मत कीजिए डैडी मैं सुभे भी गरम गरम दूद पीता हूं और वीरो अंकल तुझे वह दारू पीना तो नहीं सिखा रहा ना बचके रहना उससे बहुत बदमाश है वो मैं वीरो अंकल की बातों मैं बिल्कुल नह नहीं आओंगा अच्छा बेटे मैं फोन रख रहा हूं ओके डाड़ी बाइ साथ जी आपकी गाड़ी में ये पर्स मिला नजाने किसका है अरे ये तो जानम का पर्स है कल शाद मेरी गाड़ी में भूल गई थी हाई विजय हलो आपका ये पर्स मेरी गाड़ी में रह गया था और मैं कब से सोच रही थी के गया कहां देख लीजे सब कुछ सही सलामत तो है ना बाकी सब कुछ तो है सिर्फ एक चीज गाड़ है कांसी चीज दिल इसमें से मेरा दिल गाड़ है एक काम कीजे आप ये पर्स वापस ले जाएए क्यों सीरी सी बात है फिर मैं ये पर्स लेने आपके घर आऊंगी और वो हमारी तीस्वी मुलाकात होगी उसके बाद चौथी पांचवी और ऐसे ही हमारी दोस्ती बढ़ जाएगी लेकिन आप मुझसे दोस्ती क्यों करना च और ऐसे लोग मुझे बहुत पसंद है और फिर मैंने कहा ना कि पहली मुलाकात में मेरा दिल चोरी हो गया अच्छा तो मैं अजासत चाता हूं बाई सुनिये अपना पता तो बताते जाएए हाँ 27 मयूर महल पाली हिल बैंडरा बंबे फो जीरो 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 फाइव जीरो अच्छा अच्छा मैं जाता हूं तुने मेरा दिल ले लिया बाबा आपका तार शुक्रिया तुने मेरा दिल ले लिया चानम चानम तुने मेरा दिल ले लिया चानम चानम जी। हाँ तुने मेरा दिल ले लिया चानम जी। ऐसे धेचसारे गुलदश्टों और भी पढ़े ए हाल में। अरे पंचिंग बैक से प्यार कर रहे हो यह घुजा मार रहे हो जोर से मारो यार विरू अंकल विरू क्या हुआ बंजे क्या बात है नहीं अरे शर्मा क्यों रहा है कोई लडकी पड़ गई क्या हाँ कैसी है वो बहुत अच्छी है कहा मिली कालेज में मिली फिर क्या हुआ फिर फिर उसने मुझसे लिप मांगी और मैं उसे हॉस्टल तक छोड़ा आया फिर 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 उसने मुझे धेर सारे टेलिग्राम भेजे और फूल भी भेजे टेलिग्राम में क्या लिखा था तूने मेरा दिल ले लिया वाप भान्जे वाद दिल खुश होगा मेरा अब क्या करूँ? अरे ये क्या बताएगा मैं बताती हूँ सुन भान्जे, बिलकुल वही करना जो हिरो फिल्मों में करता है आइडिया बहुत अच्छा है आप कह दे कि तु भी वही कहने वाला था कह दे कह दे सिर्फ रोमेंटिक गाना गाना रोमेंटिक गाना तुने मेरा दिल ले लिया हाँ तुने मेरा दिल ले लिया हाँ मैंने तेरा दिल ले लिया हाँ तुने मेरा दिल ले लिया हाँ हाính मैंने तेरा दिल ले लिया एय मेरी जाने चा तुने ऐसा क्यों किया दिल मेरा था मैंने ले लिया पिया तूने मेरा दिल ले लिया हाँ मेने तेरा दिल ले लिया कैसा कैसा मुझे को यह हुआ है ऐसा नमुँ पहली बार तुझे को जो छुआ है ऐसा नमुँ कैसा कैसा मुझे को यह हुआ है ऐसा नमुँ पहली बार तुझे को जो छुआ है ऐसा नमु तेरे लिया दिल ले चैन क्यों तुझे को ही जूंदे नैन क्यों तेरे लिए दिल बे चैन क्यों तुझ को ही ढूंड नाइन क्यों प्यार का ये नशा ये नशा प्यार का ये नो तरे गा ओ देलिया ओ दिया तुने मेरा दिल ले लिया हाँ जी हाँ मैंने तेरा दिल ले लिया तुझ को पाकर दिल में अब कैसी आरजू तरव के बाद यारा इस दिल में तू ही तू तुझ को पाकर दिल में अब कैसी आरजू तरव के बाद यारा इस दिल में तू ही तू तुझे पाके जुमे मेरी जिंदगी, तु ही प्यान, तु ही मेरी बंदगी, क्या हुआ दिल गया, तु मुझे मिल गया, अगो मैं चाहिए और क्या साथिया तूने मेरा दिल ले लिया दिल मेरा था मैंने ले लिया तूने मेरा दिल ले लिया हाँ बाबा मैंने तेरा दिल ले लिया हाई कितनी प्यारी प्यारी हो तुमा तुमारे ये गोरे गोरे गाल तुमारे ये काले काले बाल तुमारे ये जील सी नीली आंखें हाई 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 जी करता है कि मैं इसमें डूब जाओ तुमारे यह हो गुलाब की दो पंखणिया हैं अच्छा बताओ तुम्हें मैं कैसा लगता हूं मेरे गोरे-गोरे गाल, मैं प्यारा-प्यारा सा नन्ना मुन्ना एक शरीफ लड़का, देखो, मेरा नाम है के-के, यानि के क्रिशन कनईया, आचा बताओ, तुम्हारा नाम क्या है? जानम आहाँ, कितना प्यारा नाम है, दुबारा बोलो जानम हाँ जानम नाम है इसका गल्स होस्टल में रहती है, आहा, डेन देर जो प्राबर्लम, मुलाकात आसान ना मा बाप का डर, लेकिन उसके साथ एक हीरो है, हीरो नहीं, विलन, हीरो तो हम है, आपके लिए विलन ही सही, लेकिन वो लड़का एक बहुत बड़े अमीर बाप का बे जाओ, जानम को मेरे बज लेकर आओ. सर जी, जानम एक शरीफ लड़की है, आप जैसे चालू, आदमी के पास नहीं आएगी वो. हरामजादे, मेरा पहनता है, मेरा खाता है, और मेरी बुराई कर रहा है. सर जी, जरा जरा गौर से देखिये मुझे, मैं आपकी गालियों के अलावा कुछ और खाता हूँ अलगता हूँ, ना, ना सर जी, मैं तो सिर्फ हड्डियों का एक धाचा भारूं, और इस धाचे पर चमडी को मोची से सिलवा दिया गया है, बस. अगर तुम मुझे इतना ही तंग आगया है, तुम मुझे छोड़कर चला क्यों नहीं जाता है, मैं तो कहता हूँ चला जा कहीं, गेट आउट वर मेर। इससे पहले भी आप मुझे गेट आउट कर चुके हैं, लेकिन मैं नहीं जा सकता, आपके स्वर्गिये पिताजी बड़े सर्जी का नमक खाया है मैंने, मरने से पहले उन्होंने मुझे से वादा लिया था कि चाहे कुछ भी हो जाए चाहे आप मुझे गोली मार दें, पर म अवास बंद कर और ज्यादा एमोशनल होने की जुरूरत नहीं है, मुझे बस जानम चाहिए, खुद नहीं आती तो से उठा कर लेकर आओ, अगवा, किटनेप, सर जी पुलिस में किसी बड़े अफसर से तो दोस्ती होगी आपकी, नहीं, अच्छा, रूलिंग या अपोज अगवा करने के जुर्म में पकड़ा जाऊंगा, पुलिस मुझे मारेगी, बहुत, बहुत मारेगी, वो हमेशे बहुत मारती, हर डिगरी का इस्तेमाल करेगी, मुझसे आपका नाम पूछेगी, मैं मजबूर हो जएँगा आपका नाम बताने के लिए, वो आपको भी मुझे सिरफ जानम चाहिए जानम मेरी नस नस में समा गई है I love you, जानम I love you जानम, जब से तुम मेरी सिंदगी में आया हो मुझे सब कुछ नया लग रहा है मेरे पापा तुमसे मिलके बहुत खुश होंगे मैं भी उनसे मिलके बहुत खुश होंगे अरे भीया, इस सबक आगे चलकर लेफ्ट को किधर मुड़ती है और राइट को किधर मुड़ती है जड़ा बता सकतो का मेरी जान लेफ्ट राइट से कब से छूट चुकी है अब आगे जाके पूछे नहीं तुम ही को बताना पड़ेगा क्योंके तुम ही तो लेफ्ट राइट बाबा हो क्या बख रहे हो अरे आप मामा जी मामा जी अच्छा अच्छा तो यही है तुम्हारी जिसके बारे में तुमने बताया था तॉलेज, लेफ्ट, टेलिग्राम, फूल हाँ, मामा जी, यह जानम है और जानम, यह मेरे प्यारे वीरु मामा है नमस्ते मामा जी जीती रहा बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है जानम, हम तुमसे एक ही बात कहेंगे कि यह बहुत भोला भाला है और तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करना है कभी भी इसका दिल मत तोड़ नहीं जी मैं बादा करती हूं हम चलते हैं आप लोग चलू रहो बेस्ट अवाग मिस्टर खना प्रोग्रेस जरा स्लो लग रहा है कब तक बन जाए गई अगली दिवाली तक जरूर हो जाएगा जनाब अच्छा विजिन अगर को ब्लूप्रिंट दिखाई है हाँ जी देख में बिल्डिंग के कुछ डिजाइन सिमिलर लग रहे है थोड़ा अलग करना चाहिए यह डिजाइन फिर से चेंज करने पड़ेंगे अरे काम फिर दुबारा काम चलेगा तो छे मैने लग जाएंगे इसमें हलो हलो साले साशा जीजाजी कई ये क्या हाल है आपके मैं ठीक हूं साले साब आप सुनें ते पच्चान नहीं पआगे उसे सच कह रहो और लोगी मुझे तो यकीन नहीं आ रहा है मेर की नहीं तो मै फोन रख दे तू continua है जल्दी वापस मैं तो दिन में वापस आ रहा हूँ जीजा भी कमाल है बिचारा विजय हाई ठीक दस बज़रे हैं जनाब और जानम हाजर है आये अंदर मैं तो सवेरे से तुम्हारा इंतजार करना था आओ जानम को जनम दिन मुबारक हो मेरा जनम दित जी हाँ आज 10 अक्तूबर है आज के दिन तुम पैदा हुई थी लेकिन यह सब तुम्हें कैसे मालूब तुम्हारे पर्स में तुम्हारा आइडेंटिटी का था उस पर तुम्हारी डेटो बहुत लिखी हुई थी विजय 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 आई लव यू विजय लव यू आई लव यू यह बादल का करजनम मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरे दिल का धड़कना कैसे लगता है बहुत जोर से धड़क रहा है जब भी तुम मिलती हो तो यह ऐसे ही धड़कता है और अगर मैं ना मिली तो तो इसका धड़कना हमेशे लिब बंद हो जागा मैं सब कभी नहीं होने दूगी क्या विजय वह नहीं है और विरू वो भी नहीं आया पता नहीं कहां चलिगा यह दोनो अरे जीजा जी अरे वेल्कम बैक आप कब आये मैं तो कल आया मगर तुमारा वो भांजा है कहां रात भर गर नहीं आया अरे जीजा जी इश्क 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 लाओ दारू पे लाओ यार खाली हो गया है इश्क में वह वाली वह वाली इश्क में ना दिन का पता चलता है ना रात का मगर तुम ये तो बताओ, इस वक्त वो है कहाँ? अरे वो जानम के गले में हाथ डालके, गाड़ी चला रहा होगा, गाना गा रहा होगा और क्या? कैसी बाते घरते हो तुम? तेखो ना, निजाने बिचारा को इस सड़क पर पढ़ावा है अच्या मैं देखता हूँ प्रिचे! चानम, तु यहाँसे बाग, मैं हरामजादसने बागता हूँ, बाग! नहीं, नहीं, छोड़ो मुझे, विजाए! नहीं, जानम को छोड़ो वर्ना! वर्ना क्या, एक मर्तबा पिटाई की थे, भूल गया क्या? चाल अट! क्या हूँ क्या हो इस लिए तो विजय की गाड़ी है, यहां क्या कर रहा है? अरे, गार्डन में जानम के साथ कुछ रोमान्स होमान्स चल रहा होगा हमें क्या लेना देना, चलो कहीं चल के दारू पीत हैं? नहीं, मुझे पहले उसे मिलना है अरे यार, तुमको भी बनना ही है कवाब में हड्डी शाबाश देखा, कौने ये लोग? अरे ये गुंडे हैं, इन्होंने जानम को छेडा होगा और विजय हमारा इनकी ऐसी तैसी कर रहा है अरे ये तो चार और आगए कोई बात नहीं, अभी चार और आ सकते हैं, सब की धुलाई करेगा ये, देखते जाओ विजय महार विजय, महार अरे ये तो लड़ाई में होता ही है विजय अभी देखना और जीजा जी समल के अरे वहाँ ए i । जीजा जी क्या क्रहे हो विजय अब लड़लू नहीं रहा अरे जीजे तेरचा मिभी आ रहा हो हई क्या करणा पाहर कि की नहीं चाहाता है अरे ममें एक सिफ इन जैना बनाही का rebirth था तुछ दिन मार खाया था कौनसी मार कौनसी यह माला उतारू तो याद आएगा अधाश बहुत कमजोर है बामा जी परस्णली मुझे आपसे कोई दुश्मनी नहीं लेकिन मैं अपने मालिक के हुकम से बना हुआ मेरे एक बिंदे हरां उन्दादे मार खाया है आपको मेरे साथ के के से चल याई पर आएगा अबर आटार्की वाले यह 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 मेरे साथ ना दखरता है अबे जा के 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 टेस्टू ठेरो ठेरो मैं आजाता हूँ लो, दो कर की बबंचितक आप, कि आपटाए sa growing भूस अबसे के आपो आपूँ आ आपे आ थाप, लोक्षाए ने भूखार vai भूर इं Ep लूओ पॉर्दे को क्या हिलाते हो एक मिनिट एक मिनिट चियर्स आशाइख आशाइख का जनाज़ा जरा धूम से निकला है हाहाहा हाहा अब हाहा वाद जीजाजी वाद जीजाजी वाद फेटा पापा, आप तो बहुत कमाल की fight करते हैं क्या, विरू अंकल ने आपको fight सिखाई है अरे, fight तो मैंने तुम्हारे विरू अंकल को सिखाई है इसने अगर मुझे कोई चीज सिखाई है तो सिर्फ दारू गीना जीजा जी, ये है जानम इसके बारे में मैं आपको बता चुगा हूँ देखो इसने विजय को क्या से क्या बना दिया बुरूसली बना दिया ऐसे नमस्ते जी तिरो बेटी क्या नाम बताया आपका? चानाम अच्छे अच्छे आएगी वो अभी यह कौन सा विकारी गुजाया मेरे घर में किसने आने दिया इसको अंदर प्रेम जिंग वेरू चौकिदार अरे कहा मरके सब लोग अरे इसको लोकर इसको अरे कौन हो तुम कौन हो तुम सर्ची आपका भटा हुआ जूता अरे बाप अरे तेरी यहालत किसने की जानम के राम और उसके हनुमान ने यह लिया बनाया है मेरा जानम कहा है अपने हीरो के पास क्या बकता है यह यह लोंडिया की तरह क्या शर्मा रहा है ऐसे मुझे पहले कभी देखा नहीं क्या बच्पन से तो देखता हा रहा है मुझे जानम चाहिए किसी भी हालत में जानम चाहिए अगर मैं दुबारा जानम को अगवा करने गया तो वो दोनों मेरी चमडी उधेड़ देंगे और मैं सिर्फ अड्डियों का डांचा रह जाओगा मैंने तुछे काता ना कि कुछ गुंडे साथ लेका जाना मेरे साथ गुंडे थे सर जी वरना आप मेरी चिता में आग लगा रहे होते लगता है कि जानम को खुद मुझे आगवा करना पड़ेगा वो मेरे नस नस में घुस चुकी है मेरी नस्वों से बैता हुआ खून देखकर भी आप जानम को नहीं भूल सकते मैं जानम को कभी नहीं भूल सकता और अगर मैं आपको जानम से भी ज़्यादा खुबसूरत लड़की से मिलवा दूँ तो कौन है वो एक पाप से बचने के लिए मुझे दूसरा पाप करना पड़ेगा और आप बड़े सर जी मुझे इस पाप के लिए माफ कर देना कर दो आदाव तसलीम आईए तश्रीफ रखिए यहाँ नीचे जमीन पर बैठना पड़ता है कोई सोफा वफा नहीं आईए जनाव जुद्योधार अपने नहीं मेरे पान खाएंगे आप यह पान खाने वाली परसनल्टी नहीं अरे चम्री राजा बड़े दिनों से आपके दर्शन ने हुए आप तो मिया इतकत चान्द हो गए बेशाक बेशाक इस चान्द पर जो गरहन लगा हुआ वो तो आप देखी रही है मुन्नी भाई अरे आपके चान से चेहरे पर गरहन किस नी लगा दिया अरे अब क्या बताएं सर जी के लिए शिकार पकड़ने गए थे तो शिकार बन के लोटे हैं बहराल इन से मिलिए यह हैं शहर के बहुत बड़े और बिगड़े रईस जनाब केके ऐहाँ, इन रईसों के बड़ोत हम जी रहे हैं, पर न हमें कौन पूछेगा क्या कहा अपने इनका नाम ? केके क्रिश्यन कंया कहते है केके से्थ हुकम कीजे गीट सुनेंगी या ठुमरी गीत या ठुमरी तो हम रेडियो पे भी सुन सकते हैं मुन्नी बाई किसी नई और कमजिन गजल को देखना और चूमना चाहते हैं अपनी बाहों में बीचना चाहते हैं आदाप राजा साहब आदाप मुन्नी बाई तुमारे और हमारे बीच जो सौधा हुआ उसका किसी को पता नहीं चला हम तो हमसे बहुत खुश्य मुन्नी बाई यह लो तुमारे बाकी के दो लाक रुपे हाँ वो लड़की क्या नम है उसका रेश्मा उसके लिए भी हम एक तौफाल आए हैं कहा है वो देखे आपने नाम लिया और रेश्मा आ गई आदाब राजा साहब आदाब यह रेश्मा और प्चानम मुन्नी बाई तुमारी रेश्मा तवाइफ जरूर है मगर इसने वो काम कर दिखाया जो आम लड़की किसी भी एक किमत पर नहीं कर सकती थी इसने हमारे बेटे को पूरा मर्द बना दिया है अब किसी भी शरीफ घर की लड़की हमारे बेटे के साथ शादी करने के लिए तयार हो जाएगी रेश्मा हम बहुत खुश हैं तुमसे यह हमारी तरफ से तौफा है लो शुक्रिया इतने चोटे से काम के लिए आपने कितना कुछ दे दिया कितना बड़ा दिल है आपका राजा साहब हमारी एक यह ओला थे मुन्नी बाई उसके अलिए हम कुछ भी कर सकते हैं हम जानते हैं रेश्मा जब विजय पैदा हुआ था न तो राजा साप की कोटी पे मैंने मुझरा किया था और दिल खोल कर इनाम दिया था इनोंने मुझे और मैं खूब नाचे ती ठुमका लगा लगा के और हमें भी तुमने नचवा दी है तो मुन्नी बाई और अब विजय की शादी में तुम फिर इसे नाचोगी फुमके लगा लगा के जी נहीं विजय की शादी में रेश्मा नाचेगी चम चम करके नाचेगी और दिवाना कर देगी आपकी महमारों को नहीं, बिलकुल नहीं आज के बाद भूले से भी रेश्मा विजे की सामने नहीं जाएगी, कभी नहीं जो कुछ भी हुआ, वो विजे का एक सपना था उसमें रेश्मा जानम बन कर आई, फिर वो सपना तूट गया सपने में आने की कईमत हम तुम्हें दे चुके हैं और भी रुपय की जरूरत हो, तो तुम कभी भी हमसे मांग लेना हो मगर एक बात ध्यान रहे, यह सौधा तुम्हारे और हमारे पीछ है किसी और को पता नहीं चलना चाहिए, यह हमारा हुक्म है आप फिक्र ना करें, रेश्मा विजे से कभी नहीं मिलेगी यह एक दवाइब का वादा रहा राजा साहब हमें तुमसे यही उमीद थी मुनी भाई, अब हम चलते हैं, खुदा हाफिज देखा साले साहब, एक जमना था एक भी लड़की आपके भांजे के साथ शादी करने को तयार नहीं थी अब बड़े-बड़े घरहने इसे रिष्टे आ रहे हैं, यह फोटो देखिए, इन में से इसे जो भी पसंद आ जाए शादी करा देते हैं आहां, वो तो लेकिन वो तो ठीक है, लेकिन जानम का क्या होगा जानम? आहां, जानम और यह शायद अरे बताना यार पापा, जानम और मैं एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं वही, यह तो बहुत अच्छी बात है, चलो एक काम करो, तुम उसे फोन करो, मैं उसकी माबाप से मिलता हूँ और यह रिष्टा पका कर देता हूँ अल्राइट, यह बात हुई रहा, अरे इतना क्या शर्मा रहा है, जाकर जारी के पीछे फोन कर ले अलो, जी मैं विजय बोल रहा हूँ, जानम से बात कर सकता हूँ प्लीज जानम हॉस्टल छोड़कर चली गई है क्या, हॉस्टल छोड़कर चली गई है, उसने कुछ पता दिया जी नहीं, मुझे कुछ बता कर नहीं गई है मेरे लिए कोई मैसेज छोड़ा उसने किसी के लिए कोई मैसेज नहीं छोड़ा है नहीं, अच्छा, जानम कहां गई होगी पापा, जानम होस्टल में नहीं है, ना जाने कहां चली गई होगी? भाई, किसी सहली के पास या अपने घर चली गई होगी ठेक है, मैं उसे ढून कर लेकर आता हूँ चल मुझे ज़रा जिम में छोड़ दिना चलिए जानम का कुछ पता चला? जी नहीं, मैंने उसकी सहली उसे भी पूछा, मगर उसको कोई पता नहीं चला मैंने भी हर जगा उसको तलाश किया, ना जाने कहां चली गई है वो क्या बात है, मूँ क्यों उत्रा हुआ है पता नहीं जानम कहां चली गई अगर जानम ना मिली तो मैं उसके विगर जी नहीं पहूंगा हर फल याद आती है उसकी मुझे देखो भंजे, प्यार में ऐसा ही होता है जो करता है वो भी रोता है, जो नहीं करता है वो भी रोता है चाओ चाओ ढूड़ो उसे, कही ने कहीं तो मिली जाएगी तुम्हें और मिलते हैं उसे घर ले चलना, प्राजाज साप बहुत खुश राएंगे झाल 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 कबसे मिछा दर्द जगा है जाने कैसा रोग लगा है कबसे मिछा दर्द जगा है जाने कैसा रोग लगा है कितने हुए दिन सानाओं कर तरद देञिए सूम चुमज मने ुम चुम चुमज माने ुम चुम चुम चुमज मने कौ यही कौ आप Rs. ाही सबसे ऐसी प्यास जगी है, जैसे नस नस में याद लगी है, जिसमें हुए दिन करम, तरा गिन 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 गिन, जुमा जुमा आठ दिन जुमा जुमा आठ दिन, जुमा जुमा आठ दिन पहले कभी ऐसा ना था, दिल दिवाना जैसा ना था दिन है नया है रात नहीं, कैसी हुई ये बात नहीं जबसे पिल है खोया खोया, जागा जागा, सोया सोया, कितने हुए दिन सलम, जैरा गिन, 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 गिन जुमा जुमा आठ दिन, जुमा जुमा आठ दिन जुमा जुमा आठे दिन, जुमा जुमा आठे दिन चपसी ऐसी जाउस जगी दें, जैसी मस मस में आद लगी है कितने हुए दिन सरम जरा गिन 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 जुमा जुमा आठे दिन, जुमा जुमा आठे दिन Cuma Cuma आचे दिन, Cuma Cuma आचे दिन जिन है तेरे है राते तेरे, यादा आती है बाते तेरे जिन है तेरे है राते तेरे, यादा आती है बाते तेरे जार का नीजा रोग जदे, चेहन मिले ना नीद लगे अब चेहन दिवेता है तुझ्से मैं लेको कहता है कितने हो ए दिन सरा जुम्मा जुम्मा आच दिन कबसे मिच्छा तर्द जगा है जाने कैसा रोग लगा है कशी जात जदी है कैसे नस में आग लगी है कितने हुए दिन पर जड़ा कि जुम्मा जुम्मा आठ दिन कशी जुम्मा जुम्मा आठ दिन हमारे बिट्या को किसी की नज़र न बबदूर। जब से राजा साब ने विजय को ठीक करने के लिए तुम्हें होस्टल में रखा था तब से एक ओठा सूना सूना हो गया था लेकिन अब तुम आ गई हो तो बस बहारी बहार आ जाएगी घुंगरों की आवाज फिर से छनकने लगीगी यहां पर यह लो पहलो इसे आज एक बहुत बड़ा सेट आने वाला है अगर तुम उसे भागी तो मू मांगी कीमत देगा हमारी रेशमत तवाइफ को तवाइफ की मा होती है बाप का पता नहीं होता लेकिन मैं तो अपनी मा को भी नहीं चानती जिसके पेट में बाप की तरह नौ मईने पलती रही मैं पैदा नहीं हुई पैदा की गई और अपने बाप से बचने के लिए अंदेरी रात में एक कच्रे के दब्बे में फेक दिया था मुझे उस्मा ने और तुमने मुझे लावारस को उस कच्छे के डब्बे में से उठाकर अपने सीने से लागा लिया तब मैं सर्फ एक दिन की थी तुमने मुझे पाल पोस्कर बड़ा किया बहुत सहसान है मुझ पर तुमारे तुम जिस किसी के सामने भी मुझे मुझरा करने के लिए कोगी मैं करूंगी मगर मुझे किसी के साथ रात गुजाने के लिए मत कहना मैं तुम्हारे आगे हाथ छोड़ती हूँ तुमने मुझे विजय के पास भेजा मैं चली गई बगेर किसी लालच के वह बहुत अच्छा इंसान है मैं यहां से पाकीजा गई थी और पाकीजा ही लोडी हो कोई भी तवायव हमेशा के लिए पाकीजा नहीं रह सकती मैं भी तरहा पाकीजा रहनी की सपने देखा करती थी लेकिन एक दिन मेरी के लिए एक बहुत बड़े सेट के पास मुझे बेचा गया और मैं उसी की होके रह गई जब तक कि वह जिन्दा रहा हमें अमीरजादों की बन कर ही जीना पड़ता है क्योंकि हम उनकी बीवी नहीं बन सकती लेकिन हम तवाइफ हैं चकलों के नुशा से बहतर हैं जो रोज रात को एक नए आदमी को अपना जिसम बेचती है शम्मा की तार जलती है लेकिन मैं विजे से प्यार करती हूँ मैं उसकी बिना नहीं जी सकती विजे मेरा पहला और आखरी प्यार है तुम्हें विजे को भूलना होगा हमेशा हमेशा के लिए भूलना होगा मैंने राजा साप को वशन दिया है कि तुम्हें के सामने कभी नहीं जाओगी ये मेरा हुकम है ये ले घुंगरो और तयार हो जा सेट को तेसी पाकिजा लड़की चाहिए आज तो बोगुना दामलूंगी तेई नहीं जाओगी गिले बजते है मजबूर हमारे ये घुंगरो अब तो है जीने के सारे ये घुंगरो खुष करते हैं दुनिया को है बेचारे गम की मारे वे घुंगरो घुंगरो की आवाज समाना सुनता है ये नहमा ये आवाज समाना सुनता है पर दिल की आवाज सुनाए हम किसको बंद लगों का अधा अताई हम किसको खुंगरो की आवा समाना सुनता है ये नहमा ये आवाज समाना सुनता है आवाज मौर्स एक रात की दिहन यहां तो बरती है रात को दीजी रोज सभा को भरती है आती है बारा कोई ना इस गर पे किसे पहुँ जो दिल में यहां तो गरती है काम यहां इस दिल का सकाना सुनता है गुंगरू की आवाल शमाना सुनता है यह नहुमा यहां जमाना सुनता है काम झाल जमाना सुनता है यहां मिलेंगे देश चलाने वाले थे पजने वाले और पराने वाले थे यहां मिलेंगे देश चलाने वाले थे पजने वाले और पराने वाले थे आपने हैं परूर बनाने वाले थे जड़त वा यक्ता इन से ही वोदा है खुरू की आवा अजमाना शूता है यह नगमाई पाजमाना शूता है यह नगीना कांसे ढूंड लिया अरे जो हमें पसंद थी वा क्या बात है उसे ढूंड निकला मुनी बाई की कोठे पर देर है अंधेर नहीं दो लाक और लगेंगे नगत के वह भी नकत अरे बहुत कम कीमत लगाई यह तुमने हमारे प्यार की मुनी बाई यह लग इस बैग में पूरे पांच लाक है हर मेने और पैसे पहुंचाए करेंगे मुनी बाई शुक्रिया हाँ हम तो चले अपनी जान के कमरे में अलविदा अलविदा हरी जान आ रहा हूं औरे मेरी जान जा रहा हम आगे लगता ही तो पहले से ही तयारी कर रही है वाँ चुनरी के पीछे क्या है चुनरी के पीछे वाँ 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 चुनरी में दिल है मेरा चुनरी में दिल है मेरा ये दिल मैं दूंगी रहे रहे गिर गई वाँ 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 नारी है लगता फ्रेश हो रही है थोड़ा मैं भी फ्रेश हो जाता हूं साथ में नाएंगे हम तुम एक बात्रूम में बंद हो और सावन आ जाए सोचो जरा सावन हो तो क्या हो सोचो जरा सावन हो तो क्या हो हम तुम लाल चड़ी कोई बात नहीं इसको भी उतार दूगा जाना है अब हम दोनों साथ में नाएंगे मैं जानता हूँ कि तुम को शरा महारी होगी इसलिए मैं अपनी आके बंद कर लेता हूँ हे बड़े सर जी अरे चंग्री मिया जी इस बैग में कुछ और नोट है क्या नहीं इसमें नोट नहीं है दवाईया है यह देखे तुम कहां हो जानों थंडे थंडे पानी में नहाना चाहिए जानम हमारे शरीर पे साबुन मलो अपनी नाजुक नाजुक उंग्लियों से हमारे शरीर पे साबुन मलो मैं हमेशा इने अपने पास रखता हूं पता नहीं कविन की जरुरत पढ़ जाए दरहसल के आए हमारे सर जी को पंगा लेने की बहुत आदत है इस वजह से अक्सर मेरी बढ़ाई हो जाती है मेरी जानम जानम देखो हमें बहुत ठन लग रही है जानम लगता तुमने अपनी आँखें बंग की हुई है अपनी खोलो खोलो जानम आँखें खोलो और हमारे करीब हाओ देखो जानम अभी हमें और और तंग मत करो नहीं तो हम अपनी आँखें खोल लेंगे हम सिरफ ती जानम, जानम, आउना, हम आंके खोड़ रहे हैं, जानम जानम, जानम, मुल्ली भाई, मुल्ली भाई, जानम भाग गई जानम भाग गई, मुझे चूना लगाकर भाग गई देखो, रेश में भाग गई, तुम्हें से यहां ले आना, वन्ना, मैं तुम्हें जान निकाल दूगी, तफाओ जाओ यह लीजे, सिर्साथ, आप कपड़े पह लीजे और फाओ घजा बना जलो कंग आगे नह जर तरेगला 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 नह जडेटरा थाक पो अजला खला फदी सिनलीव, बाचला जली की अडे बना कौन थे वो लोग नहीं मालूम कहां चले गई थी तुम बहुत दूछ चले गई थी अब अगर तुम नहीं मिलते तो हमेशा के लिए चली जाती मगर क्यों मेरी मुहपत में कौन से कमिया आ गई थी जो तुम मुझ से दूर जाना चाहती हो तो मैरी चाहत, तो मैही पूजा. फिर कौन से खताद कीया है मैनने चितनी मुहपत तुमने मुझे दी हैं इस जनम में तो क्या अग्ले जनम में भी नहीं मिलेगी इस भागन को लेकिन कौन है वो जो तुम्हें मुझ से अलग कर देना चाहतے हैं तुम्हारे माबाप? माखो तुम्हेने देखा नहीं बाप कौन था? मैं जानती नहीं विजे मेख नहीं तुम लावारस नहीं हो जाना मेरे डाड़ी तुम्हें अपनी बहु बनाना चाते है क्या? हाँ तुमसे मेरी शादी करने के लिए राजी हो गए वो साच विजे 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 चले विजे बहुत परिशान है जीजाजी जाना मुसे मिलने ही रही है कहीं अरे जिस लड़की के ना घर का पता है ना उसके माबापका मैं समझता हूँ कि हमारे बेटे के लिए उसका रिष्टा मुझे बिलकुल पसंद ने करना जाए गुड इवनिंग राजा साब आओ बेटी आईये आये नमस्ते अंकल नमस्ते बेटे कई मेरा सब कैसे आना हुआ बोलो बेटी अंकल उस दिन आपके बेटे के बारे में मैंने जो कुछ भी कहा उसके लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूँ अरे कैसी बाते कर रहो बीटी उस वक्त तुमने उसके बारे में जो कुछ भी कह था वो सब सच था लेकिन अब भगवान के दाय से वो बिलकु ठीक हो गया है अब तो कई घरानों से उसके लिए रिष्टे भी आने शुरू हो चुके है राजा साहब अब तो किरन भी विजय से शादी करने को तयार है अच्छा ये तो बहुत अच्छी बात है सच किरन जी अंकल माई अगर दोस्ती जो है रिष्टे में बदल जाये इससे बड़ी बात क्या हो सकती मुबारक हो राजा साहब थैंक्यो हलो पापा आओ भांजे आओ आओ हाई विजय इनसे मिलो ये है जानम मेरी होने वाली पत्नी नमस्ते और जानम इनसे मिलो बहुत अच्छी जोड़ी है अच्छा अंकल हम चलते हैं नमस्ते मैं बात में मिलता हूँ फोन करूँगा बाई कहां से मिली जानम गुंडों से बचकर छुपी हुई थी मैं घर ले आया हाँ जानम अब तुम जल्दी से अपने माबाप से हमारी मुलाकात करवादो ताकि विज़े से तुमहारे की बात पक्कि हो जाए इसके कोई माबाप नहीं है कोई रिष्टेदार वो भी नहीं है मुझे बदाओ के तुम कहां रहती हो और क्या करती हू? जानम होस्टल में रहती है और सेल्स गर्ल है मेरी हर बात का जवाद तुम क्यों दे रहे हूँ, इसे बोलने दो बताओ कौन हो तुम और कहा रहती हूँ बोलो जवाद दो मुझे जीजाजी, आप तो ऐसे लट मारके सवाल पूछ रहे हूँ, जिस बिचारी ने कोई गुना किया हो, जुर्म किया हो दिखाई नहीं देता, अच्छी खासी शरीफ लडकी है, मुझे तो इसमें कोई नुक्स नहीं देता मैं एक राथ दूलन बनने के लिब पैसे लेती हूँ, मैं एक तवाइफ हू, विजय, हम तवाइफू की डोली नहीं उठती, सिर्फ जन्वा से उठते है, हाँ विजय, मैं एक तवाइफू नहीं जानम, क्या दो ये सब जूट है, क्या दो ये सब जूट है नहीं विजय, ये सब सच है, मैं तुमारी तुलह नहीं बन सकती मैं एक तवाइफू विजय, मैं एक तवाइफू सकती के खिर लिएफू कि बिएफ़ाईणे लिएफू चाहिए बादर परोबद ऑाधू अरी मैं एक रादर मकाई बादर भीनि जानिकित एखिने इस अरी जा में एक रादर बाया ये रही रेश्मा, बिल्कुल सही सलामत बाई जी, बाई जी, मुझे मर जाने दो, बाई जी, मुझे मर जाने दो अगर मरने से चैन मिलता, तो सभी मर गए होते और हर दर्फ कप्रिस्तानी होता हम तवाइफ हो के सिर्फ आशिक होते हैं, खामिन नहीं ये आज मुझे पता चल गया है, कमवक्त, क्या तु विजय तो मिलने गही थी मैं तो अपनी इसमत बचाकर जान देने जारी थी विजय मुझे तुम्हारे आद्मियों से बचाकर अपने घर ले गया, राचा साथ के पास और जो विजय को पता चल गया, कि तु एक तवायफ है, तो उसने तुझे अपनाने से इंकार कर दिया, तुझे ठुकरा दिया हाँ, आज मुझे यकीन हो गया है, कि कोठे से तवायफ के डोली नहीं, सुर्फ जनाजा उड़ता है और ये भी एकिन कर ले, कि तवायफ हों के शोहर नहीं, खाविन नहीं, सिर्फ भॉट होते हैं सुर्मा, जी बाई जी, रेश्मा पर कड़ी नज़र रखी जाए, दुबारा भागने की कोशिश ना करें, जी मैं केकी सेट से इसका सौधा कर चुकिया, वो दिवाना है इसका, लाखो रुपे और लुटा देगा इस पर आप फिकर ना किजिए बाई जी, आप चेडिया पिंजरे से उड़ने ही पाएगी सोने की चेडिया है न सौने की चेड़ने की की चेड़ने की पिम्तिया लुटती समय मेर्या है पिता कीकी से उड़ने की ऊचाएड़ने की देखे जाफे जाफे में ओ जानम बता दे तु मुझे से हुई क्या हता बता दे तु मुझे से हुई क्या हता तुछे दर्द देकर तुछे क्या मिला जानम ओ जानम तु जानू, जानू, मेरे बेबसी क्या, तुझे क्या पता मेरे बेबसी क्या, तुझे क्या पता तुझे ना समझे लेना तु बेवफा जानू, जानू, जानू जानू, जानू, जानू चाह दिल ले मेरे तुझा तुझे, तुझे हीर समझा मैं लैला तुझे मैं करता रहा तुझे को सज बेहजा मगर तुने मुझे से किया जू था प्या ये किस बात की तुने दे दी सदा बता दे तु मुझे से कुई क्या हता शे दर्द दे कर शे क्या मिला आ जानम, आ जानम आ जानू, आ जानू मेरे प्यार पे शक ना करना सनग मैं पाकिवा हो तेरी जाओ की पसन मेरे प्यार पे शक ना करना सनग मैं पाकिवा हो तेरी जाओ की पसन सभी कम न होगी मुखबत मेरी मैं करती रहूँगी इबादत मेरी मुखबत का तु है मजिहा मेरा तेरे बसी क्या तुछे क्या पता मुझे ना समझे लिलो तु बेवफा आ जानम, आ जानम, आ जानम मुझे लिर से तु तु बेवफा मुझे ना जानम मुझे लिलो तु बेवफा दीत तु आनम से जानम आजम मैंने सोचा था दोले तेरे लाऊंगा सजी सेज पे मैं तुझे आऊंगा तुझे तेरे दुल हल ना चन पाऊंगे यूही किस जहां से चले जाऊंगे खुदा बेरह्म बेजुदा हो गया मेरे बेबती क्या तुझे क्या पता मुझे ना समझ ले ना तू बेवाबा जानम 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 बता दे तू मुझे से हुई क्या हता मुझे बर्द दे कर मुझे क्या मिला जानम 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 मुनी बाई पिर वो लॉटा उनफ है तुमने हमसे वाड़ा किया था कि रेश्मा विजय के सामने कभी में आएगी फिर ये सब कैसे हुआ, कहा है तुम्हारे जुबान, कहा है तुम्हारा वादा, बोलो मैं तो अभी आपसे कह रही हूँ, कि रेश्मा विजे से मिलने नहीं गई थी विजे खुद मेरे आदमियों की नजों से बचा कर उसे अपने घर ले गया था, आपकी घर की बहु बनाने के लिए रेश्मा मेरे बुड़ापी का सहरा है, लाख हो रुपे कमा कर देती है मुझे भला मैं अपने सोनी के चिडिया को आपके लोहे के पिंजने में किस तरह से बन कर दूँ जूट बोल रहे हो तुम, अपने कोठे से हमारी कोठी की मालकिन बनाने के लिए इस तोटके के लॉंडिया को तुमने जान बूच कर भेजाए लॉंडिया का नाम रेश्मा है राजा साहब हाँ रेश्मा उफ जानम एक छूटी तवाइफ के पाली हुई लॉंडिया हम अच्छे तरह जानते हैं इस खुस्ताखी के लिए हम इस कोठे को जलाकर राख कर देंगे आइस्ता बोलिये राजा साहब ये मेरा कोठा है आपकी कोठी नहीं आप इस शहर की मालिक जरूर हो सकते हैं लेकिन इस कूचर कोठे की मालकिन मैं हूँ और इसे जलाने वाला खुद भी जलकर राख हो जाएगा बजात औरट तुम्हें पैसे चाहिए ना ये लो ये लो उठालो उठालो इन्हें और इस लोनिया को ले जागर कहीं दूर गुम हो जाओ ऐसी जगा जहां हमारे बेटे की नजर तक ना पहुँचे हम उसे कह देंगे कि इसने खुद कुशी कर ली है मैं रेश्मा को गुमनामी की जिन्दगी नहीं देना चाहती मैं एक तवायफ हूँ भीग मांगना मेरा पेशा नहीं भीग नहीं हम सौदा कर रहे हैं तुमसे इस लोन्डिया को हमारे बेटे से दूर रखने का एक महफिल की शमा को हम अपने घर का चिराक कभी नहीं बना सकते हर किस नहीं वा राजासाब वा पहले तो आपने ये सौदा किया था कि रेश्मा आपकी बेटे की साथ रहे उसे प्यार करे उसे एक मर्द बनाए ताकि एक अमीर घराने में उसकी शादी हो आप रेश्मा के खेल भी क्या निराले हैं अब आप ये सौदा करने आएं कि रेश्मा और विजे एक दूसरे से अलग हो जाएं ताकि रेश्मा एक गुमनामी की जिंदगी बसर करें नहीं राजा साब मैं ऐसा नहीं होने दूँगी मैं रेश्मा का सौदा कर चुकी हूँ और वो इसी शहर में रहेगी तो फिर हमारा फैसला भी सुन लो नुबारा रेश्मा ने अगर विजे से मिलने की कोशिश की तो वो दिन उसकी जिंदगी का आखरी दिन होगा रेश्मा आपके बेटे से नहीं मिलेगी रही धमकी की बाद वो मैं भी दे सकती हूँ आप अपने नोट ले जा सकते हैं कोशे के फर्श पर बिच्छे हुए नोटों से हम अपने घर को नापाक नहीं कर सकते समझ लो यह हमारी तरफ से बक्षी शह है कितना घमंड है राजा साब को अधाब मुन्य भाई अब आप कौन सी धमकी देने आये हैं मुझे हुजूर मैं कोई धमकी अमकी देने नहीं आया हूं मुन्य भाई मैंने राजा साब के साथ आपकी सारी बातें सुन लिये बात जुल्म हुआ है विजय के साथ कोई जुल्म नहीं हुआ है राजा साब अपने बेटे को एक मर्द बनाना चाहते थे सो उन्होंने बना दिया विजय जानम से महबबत करने लगा है यह उसकी पहली महबबत है जो बहुत खतरनाक हो सकती है विजय जानम से प्यार करता है रेश्मा समी विजय को पता चलिए कि जानम एक तवाइफ है अब यह महबबत नफरत में बदल जाएगी वाँ जानम वाँ तुमने विजय से प्यार का स्वांग रचाया और वो सच समझ बैठा गलती मेरी भी थी मैं भी तुम्हें पैचानना सका कितनी असली एक्टिंग की तुमने तवाइफ हो ना तवाइफों का काम होता है जूटी महबद करना ग्रहों को का दिल बहलाना नहीं तो आम तवाइफों के कोठे कैसे आबाद होंगे वीरू सेट तवाइफ सिर्फ पैसे से सचा प्यार करती है और मैंने पैसों की खातिर जूटा प्यार किया जूट बोल रही हो तुम तुम जूट बोल रही हो खाओ मेरे सर की खसम के ये जूटा प्यार था खाओ मेरे सर की खसम तुम्हारी आखें बता रही हैं कि तुम विजय से प्यार करती थी और करती हो लेकिन मजबूर हो राजा साप की डर से और मुन्नी बाई के खौफ से मैं तुम्हें एक पल भी इस दोजख में नहीं रहने दूँगा आओ मेरे साथ नहीं आखिर आप चाहते क्या है कि मैं अपना धंदाबन कर दूँ इन लड़िकियों को प्यार करना सिखाओ ताकि भाग भाग की शादी करें नहीं ऐसा हर्गिस भी होगा मुन्नी बाई की कोटे से जो साली निकलेगी उसे जिन्दा गार दूँगी और आख से भी कहरी हूँ कि अगर आपने रेश माक वरगलाने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा मैं इसे नई जिन्दगी देने की कोशिश कर रहा हूँ इसके पहले की मेरी खोपड़ी घूम जाए चले जाओ यहां से सूर्मा जी बाई जी सेट जी को शराफत से बाहर का रास्ता दिखाओ चलिए मुन्नी बाई इस बार तो मैं शराफत से बाहर जा रहा हूँ लेकिन लोट के जरूर आउंगा सूर्मा जी जितने भी नोट यहां पड़े हैं उठाकर गरीबों में बाट दो जो हुकम बाई जी कसूर तो मेरा ही था जो मैं राजा साब की बातों में आ गई और तुझे विजय की इतने करीब आने दिया लेकिन याद अखना अगर तुने मेरे साथ कोई भी भी मानी की तो फिर तुमेरी जात से अच्छी तरा वाकिफ है ना मैं तुम्हें अकेरा छोड़ता और ना तुम एक दवाइफ के चकर में भंसते बेटा मैं मानता हूँ कि गलिती मेरी है मगर तुम फिकर मत करो तुम्हारी शादी किरिंद से होगी वो एक बहुत अच्छी खंदान की लड़की है लेकिन आप क्या हैं ये मुझे आज पता चल गया बहुत ही घटिया किसम के आदमी हैं आप अब अगवास खर रहे हैं तुम बन खर आपनी जुबान तुमने बहुत पी रखी है हाँ पी तो रखी थी सब उतर गई आपको मुझे बाई के कोठे पर देखकर वाँ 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 कैसे सौधागर हैं आप क्या कहने मुझे बाई से खरीदा था अपने जानम को विजय के साथ प्यार का नाटक करने के लिए हाँ तुम्हारे साथ प्यार का नाटक करने के लिए ताके तुम मर्द बन सको और आज फिर गए थे ये मुझे बाई के कोठे पर सौधा करने कि जानम तुम्हारी जिन्दगी से निकल जाए वरना ये उसका खून कर देंगे पापा क्या ये सब सच है हाँ ये सच है और मैंने जो कुछ भी किया बहुत सोच समझ कर किया है कोई भी लड़की तुम्हारे साथ शादी करने को तग्यान नहीं थी डॉक्टर ना हमसे कह दिया था कि अगर तुम्हारी जिन्दगी में कोई लड़की नहीं आई तो तुम्हें एक अधुरी इंसान रह जाओगे मैं घबरा गया बेटे मैंने सोचा जिन्दगी भर मेरा बेटा कुवारा रह जाएगा और हमारा वंच हमेश हमेश के लिए खत्म हो जाएगा इसलिए मुझे ये ठोंक करना पड़ा क्योंकि एक तवाइफे इस काम को कर सकती थी मैंने जानम का सारा लिया हाँ ये सच है तो क्या जानम मुझसे जूटा प्यार करती रही मेरे दिल से खेलती रही हाँ बेटे सिर्फ पैसे के लिए उसने तुमसे जूटा प्यार करने करना ठक किया नहीं जानम तुमसे सचा प्यार करने लगी है सच अंकल हाँ लेकिन वो पालइ सहाप के खौफ के खौफ की जलम से डरती है। पापा आपने मेरे इलाज के लिए जानम को जरूर खरीदा था.. लेकिन अब जानम मेरी जिन्दगी बन गयी है। अब जानम इस घर की बहु बनेगी। अरगस नहीं। एक बाजारी काली हमारे घर की बहू कभी ने बन सकती ठीक है इस घर की बहू ना सही लेकिन जानब मेरी बीवी ज़रूर बनेगी माप बच्छे इसलिए पैदा नहीं करते ही कि वो उनके दिल को चोट पहुंचा है जो चोट आप विजय के दिल को देना चाहते हैं वो आपके दिल के चोट से कहीं ज्यादा गहरी है अफसाने में बदल दूँगा, जिससे दुनिया का हर प्यार करने वाला इब्रत हासिल करेगा बंद कर ला अपने जुबान, और निकल जाओ इस घर से, लाबत जा रहा हूँ मैं, लेकिन विजय मेरे साथ जाएगा, चलो विजय, तुम नहीं जाओ गए यहां से चलिए वीरो उंकल, विजय, रुख जाओ विजय, मैं कहता हूँ, रुख जाओ विजय मेरे घर के चिरहक ने, मेरे ही घर को अग लगा दे नहीं, मैं इसके साथ हरके सही जाओगी जाएगी कैसे नहीं, मैंने केके सेट के साथ इस जाएगा, कि रसम मंजूर की है मैं अपनी जान दे दूगी, लेकिन अपने जिस्में बिक्ने नहीं दूगी, नहीं बिक्ने दूगी हर राफा, जवान चलाथी मेरे साहने अच्छा, अब तु मुझे मारेगी हाँ घबरामत भाई जी, मैं तुम्हे नहीं मारूगी तुम्हे तो इस नर्व में सरना है मैं अपने आपको खतम कर दूगी रुक जाओ जानम तुम्हे जीना है जानम, तुम्हे अपने विजय के लिए जिन्दा रहना होगा अच्छा है आप दोनों मेरे जनाशे को कंधा देने के लिए हैं क्या बक्तियो चले जाओ तुम लोई इना से वारना तुम दोने की लाशे पुलीस तक भीने मिलेंगी समझे सर जी लगता खुन खराबा होने वाला भाग लेते खालश हम जानम के बगार ने जाएंगा यहांसरे जानम मेरे साथ जाएगी हो! पुझ कहा हुट! ठ pewno Away! व। पराइज आ के और कूओ? राजा साहब राजा साहब कहा है राजा साहब चलामत यह किसी तवाइफ का कोठा नहीं है शरीफजादे का घर है नफरत है मुझे तुमसे और तुमारी आवाज से तुम एक खुदगर्ज और घटया किसम की तवाइफ ने कि लिए हमने अपने बेटे की जिन्दगी सवारने के लिए तुम्हारी मदद ली थी, लेकिन तुम और तुम्हारी रेश्मा ने मेरे बेटे को आपने जाल में फांस कर उसकी जिन्दगी तभा कर दी जिन्दघी तो मेरी तबाह किया आपकी बेटे ने मेरे कोथे पर आकर मार पीट करके रेशमा को भगा कर ले गया शाधी के लिए आपकी कोथी के शान बढ़ाने के लिए क्या आप बक्ति हो मेरे जीती जी मेरा बेटा ऐसा कभी नहीं कर सकता मैं कब चाहती हूँ कि वो ऐसा करे, मैं तो केके सेट से रेश्मा के लिए एक मोटी सी रखम ले चुकी हूँ, वो उसे अपनी बनाना चाहता है मैं तो सरफ ये कहने आई हूँ, कि एक दिन मेरे कोटे पर आकर आपने मुझे धमकी दी थी, कि अगर रेश्मा मुझे से मिली, तो उसकी जिन्दगी का आखरी दिन होगा और अब मैं आपको ये बताने आई हूँ, कि अगर आपकी बेटे ने में रेश्मा को नहीं लोटा है, तो मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूँगी दो टके की दवाइफ की ये जुरत, मेरे बेटे पर बुरी नजर डालने वालों कि मैं आख्ये निकाल लेता हूँ इससे पहले कि तुम्हे जिन्दा काड़ दूँ, अब ते बुर्ट को लेकर यहां से निकल जाओ, बभाओ जाओ यहां से, इट आउट ये थपड़ आपको बहुत मेहंगा पड़ेगा राजा साहथ, इट आउट आज एक तवाइफ ने मेरे खर में आके मुझे धंकी दिये, कि वो मेरे बेटे को जान से माँ डालेगी अगर मैं अपने बेटे प्राज भी नहीं आने दूगा विजय, सबकुछ जाने के बाद भी तुम मुझसे प्यार करते हो, एक तवाइफ से प्यार करते हो जानम तवाइफ होने के बावजूद भी तुम्हारे अंदर जो वारत है, वो पाकी जहा है खुदा की नाम की तरह तुम मेरी जिंदगी हो जानम लेकिन लिजय, राजा साहब तुम मुझसे नफरत करते हैं वो मुझे तुम से जुदा कर देंगे लेकिन मैं तुम दोनों को जुदा नहीं होने दूगा मैं तुम दोनों की शादी करा के ही रहूँगा चाहे, राजा साहब मेरी जान क्यों न ले ले? जान तो मेरे विजय की लूँगी. अगर तुमने जानम को मेरे साथ आने नहीं दिया. और तु, तुमें जात से वाकिते न कुटे? जादे, ठूँ. जानम, चल मेरे साथ. जानम यहांसे नहीं चाहेगी. मुन्नी बाई, जब यह पैदा हुआ था, तब तुने इसे अपनी गोदी में लेकर लोरी सुना ही थी. चोटे राजा को लग जाए हमारी उमरिया. अब तु इसकी जान लेना चाहती? तु रसता हज्जा, वाला तुझे भी गोली मौर दूगी हज्जा! तु इसे मागना चाहती है ना, चला गोली, चला! नजाने कितने घर बरबाद कर चुकी है तु! नजाने कितनी मासूम लड़कियों को मर्दों की हवस का शिकार बनाकर पैसा कमाया है तुने! कितने पाप किये हैं तुने तुझे इसका अहसास है? अरे तु औरत नहीं औरत के नाम पर धबा है, कलंक है तु! किस मुश्किल से छुड़ा कर लाये थी हम जानम को तेरे पिंजरे से? अब तु मुठी भर पैसे के लिए जानम को फिर उसी पिंजरे में बंद कर देना चाहती है? अपनी तरह घोट-घोट के मर जाने के लिए अरे तेरा घर तो बस ना सका, कम से कम जानम को तो अपना घर बसा लें दे मुन्य भाई मुन्य भाई जब भगवान ने रिष्टा मन्जोर कर दिया तो आप क्यूं हम दोनों को चुछ चुदा करना चाहती है? मान जाओ मुन्नी बाई, जितने रुपए चाहो मुझ से ले लो, कहो तो पूरा घरबार तुम्हारे नाम कर दूँ मान जाओ मुन्नी बाई, औरत का दिल मोम की तरह होता है, पथर दिल ना बनो भले ही तुमने इसे जनम नहीं दिया लेकिन तुमने पाला तो एक मा की तरह ही है तुमने चाहे जनम को अपना दूद न पिलाया हो लेकिन अपने लाड और प्यार से पाला है इसे जनम की शादी विजय से करा दो मुन्नी भाई हाँ मुनी भै, अपने हाथों से इसका कन्याधन कर दो एक मा का हक अदा कर दो हाँ, मैं मा का हक अदा करूँ मैं तरी शादी विजे के साथ ही करूँगी और किसी के साथ तरी शादी नहीं होने दूगी मैं मा का हक अदा करूँगी मुझ मैं ममता है, मैं माँ आओ, मैं माँ मैं करूंगी तेरी शादी धूम धाम से और तेरी शादी सरफ विजय से होगी और किसी से नहीं, और किसी से नहीं जानम का सौधा हो जुका मुनी भाई, मुझ मांगी रकम दे चुकाओ मैं केके सेट, मैं तुम्हाई सारी रकम सूथ समय तुम्हें वापिस दूगी लेकिन तुम जानम को छोड़ दो, अगर जानम की शादी होगी तो सिरफ विजय की साथ होगी आफ मेरे सिवा को छolly झूभी नहीं सकता जानम को हाथ लगाने वाले के हाथ मैं तोड, तो तोड़दूगा कोई आगी नहीं बड़ेगा कोई जनम के सेट महार पिटाई से कोई फायदानी तोई फायदा नहीं है चोड़ दो इस लड़की को इस बच्ची को हाथ लगाने वाले को मैं जिन्दा कार दूँगा जानम हमारी होने वाली बहू है इस बच्ची बहुड़ दुब इस लड़ा है जुझ केल झाल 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 जानुन, मेरे साथ चलो के किसे तुम्हें पैसा दे चुका है, कमाँ जवाट, डल्ले, मुझे तुम डल्ला बोलती है, मेरे जैसा सादू को तु डल्ला बोलने लगी तुक, तुक मैंने तुमसे कहा था, मैंने तुमसे पहले ही कहा था, मेरी बॉड़ी को हाथ मत लगा ना, जो काम तुम करना चाथे, वह मैं खुद कर लूँ लाई, ये ले, ये ले, ये फार दिया, ये ले अबे हो गुंडो, मेरे केके मेरे मालिक को मारना बन करो, मेरे बदन में जान होती तो मैं बतार दो तुमको, झाल झाल जब तक तु जिन्दा है, जाननम मेरी नहीं हो सकती कमीने साली ये तुम्हें क्या किया मुन्नी भाई मेरे बेटे को बचाने के लिए तुम्हें अपनी जान की खुर्वानी दे दी राजा साब, जब विजे पैदा हुआ था न, तो मैंने इसे अपनी गोद मिलेकर लोरी काई थी मुन्ने राजा को लग जाए, मेरी भी उमरिया, बड़ा होके लाए, चंदा सी दुलनिया फिर मांगूंगी हीरे के कंगना, मैंने, मैंने अपना फर्जादा कर दिया, देखिए मेरी जान भी गई, तो ना आपकी कोठे पर और ना मेरे कोठे पर ए, ए, ही, ए, ए, ही! लाव, ए, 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 ए,ए... झाल झाल